और मास्टर जी की अंतिम यात्रा जैनिवा से निकल रही है उनके सब को गाड़ी में रख दिया गया है मास्टर जी के सब को गाड़ी में रखा गया है मंत्री जी के सब को गाड़ी में रख गया है और परीजन अफसवार हो रहे हैं मोक्ष वहान में मास्टर जी के आखरी विदाई हो रही है निवास्तान से जैनिवा से अंतिम विदाई मास्टर जी की मास्टर जी के आखरी विदाई आप देख रहे हैं माषतर जी की विदाई आखरी विदाई गया है मत देख जाँ है नारे लग रहे हैं वारे बहुलाल एक लाः जाँ मुक्स वहन रवना हुट भहें मुक्स वहन रवना हुट भहें मुक्स वहन रवना हुट भहें मुक्स वहन रवना हुट मुक्स वहन रवना हुट भहें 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 कि मुक्ष वाहन में सवयात्रा अंतिमयात्रा रमना हो चुकिए हैं अब आप में अब आप आप माश्टा महमला जी मेगवाल के आखरी विदाई आप देख रहे हैं देखे हर जगे भीड है यहाँ पर हर जगे लोग दर्फन कर रहे हैं यह देखे इस्टासन रोड के दोनों और फड़े हैं और इस बीच अरतन गडविदाई के विलेश मेस्टी जी यहाँ पर पहुंच चुकिए हैं यह मुक्ष वाहन समाष्टे जी का पार्टी उड़े है वो अब इस्टासन रोड से निकल रहा है देखे भीड देखे अन्तिम यात्रा में सामले वे लोगों की स्टेशन रोड का दर्शा आप देख रहे हैं अजारों लोग आप देख रहे हैं अन्तिम यात्रा में सामिलों के लिए पहुंच है कर दो में सामले खामलिक का दो दो है हमें सोगने हैं ? कर दो है याई कर दो है कर दो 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 है सुजानगड की गलियां छोटी पड़ रही है आज राजस्तान के सामाजिक नाय विदिकारतन मंतरी सुजानगड विदा एक मास्टर बहुनलाल मेगवाल की आखरी विदा यह आप देख रहे हैं इस समय सब यात्रा विंग्टे सरमंद्री के सामने से निकल रही है और मैं करहां सुजानगड की सडके छोटी पड़ गई है निश्ची दुरुप से एक महान नेदा जिन्होंने लोगों की दिलों में जगे बनाई आज यून का चले जाना आखरी विदाई में राजस्तान के के बिनेट मंत्री आप देख रहे हैं आपर पहुंचे हैं और चुरुजी ले के छोटे-छोटे गाउं से लोग यहां पर उनकी इंतिम व्यात्रा में समीन उने के लिए यह रों समीन हो रहे हैं अब भारी भीड आप देख रहे हैं मस्त बहुला जी में गवाल के इनती में आत्रा में समीने के लिए वाल कुचे बड़ी में सुमा में। पारा जीम रहे हैं जही बड़ी में आप हम जाप आई सत्राइब के लिए सत्राइब पारा जाए नैक में बड़ी हैं भार यहा हैं भार-ग है तो प्यों यहां है सुजान गट की स्टेसन रोड पर देगे चैल पहल जगह जगह लोग पुष पांच रिपीत करें कोठारी के निवास्तान पर आप देख रहे हैं यहां पर उश्प चक्र लेकर इंतजार कर रहे हैं इदर से कुछी देर में हंती म्यात्रा मंतर जी के निकलने वाली है अपर पुष पहें कोठारी रोड का दिश्चेब आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं कि नवीन जी चोड़िया और उनकी माता जी परीजन आप देख रहे हैं आप पुष पचकर लेकर आप देख रहे हैं यहां पर पुष पचकर लेकर आप देख रहे हैं नवीन जी पुष पचकर चड़ा रहे हैं बहुरी भीड़ आप देख रहे हैं कि आपका गास बाग रहे हैं आपका कुछ कर बेंट कर रहे हैं को थारी रोड से होकर अन्तिम याथा निकल रही है लोग मस्ट भॉलाजी में गवाल के अन्तिम दर्शन कर रहे हैं यह गांधी चोक का दर्शिय आप देख रहे हैं जहां भी जगय मेरे लोग खड़े है गांधी चोक पहुंच रहे हैं मस्ट भॉलाजी में गवाल खेंधी में आथा प्लिस कर में आगे एसकोर्ट कर रहे हैं पहन पर गांधी चोक का दर्शिय आप को दिखा रहे हैं जगय जगय लोग अंतिम दर्शन कर रहे हैं पुष्पांज रिपीत कर रहे हैं कि गंड़य के पास अब अंतिमी आत्रा पहुंच रही है प्लिस समय गंड़य के पास पहुंच चुका हूं और गंड़य के पास आप देख रहे हैं मास्ट भॉलाजी में बंतिम यात्रा पर मसीन से पुष्पपर्सा की जा रही है कि हर कोई अपनी सरे लिएित कर रहा है क्यों ने कले आज राजयत्सान का एक दिगजन देता यो सुद incarn गर्ड की पहचान था। सुद'Murland की जान था। एसे मासर महलाज मेग़वाल का का देव लोगमन हुआ है और पूरा सुधान के डांसू बाहरा है और उनके अंतिम यातरा पर पुश परसा कर रहा है उनको आखरी विदाई दे रहा है यहां मास्क वित्तित किये जा रहे हैं यह देखिए मसीज से पुश परसा हो रही है मावीर जी बगडिया खुद यह कारिय कर रहे हैं और देखिए हर जगे भीड हैं नगर कॉंग्रेस कमेटी कारियले का दरश्या आपको दिखा रहा हूं जहां पर नगर प्रसकीत सभापती शिकंदरी खिल जी उसका रामवतार जी मंगलाहरा और तमाम वरिष्ट कॉंग्रेस के नदर राएं यह देखिए यहां पर पुश्प चक्र लेकर यहां पर खड़े हैं और नगर कॉंग्रेस कमेटी कारियले के सामने मस्त पुश्प और पित की जाएगा कॉंग्रेस कमेटी कार यह देख रहे हैं अपने नेता को आख़री विदाई देने के लिए उनको सरदान लिपित करने के ही लिए नीचे और सत्वां सभी लोक कड़ें हैं और सब यहाँ से URL किरें और थे करेंगे आप दिखेंगे और जुका दिया गया है। लोग कॉंग्रेस के मेटी कारिया लेबर जोड़ार पुश्वर्शा की गई है पुरह पुरह परदान आप देख रहे हैं संतोस तालनिया जी सड़क पर दोनों और आप देख रहे हैं लोग फड़े हैं रास्ते के दोनोर आप देख सकते हैं लोग फुस्दवियर खड़े हैं हर रास्ते पर आप देख रहे हैं फीड़े हैं अन्तिम दर्सनों के लिए राज के भगडिया चिकट साले के पास से निकल रही हैं पुरी रास्ते पर आप देख रहे हैं सडके दोनों और लोग इखटे हैं कि सुदान गट के प्रिये नेता कॉंती मिदाई दे रहे हैं कि सास्त्री प्याउग के पास का दर्श जाई है अन्ति म्यात्रा बोजलाई बास सांचोप पहुंच रही है बोजलाई बास के समसान में अन्ति मसंसकार किया जाएगा और यह सांचोप दर्श आप देख रहे हैं जहां से अन्ति मात्रा निकलने वाली है यह सांचोप का दर्श आप हर जगह आप देख रहे हैं मईलाएं खड़ी है यह समसान के पास का दर्श आप हैं बोजलाई बास अन्ति म्यात्रा पहुंचने वाली है मास्टर महुलाजी में अकबाल की जिला खुलेक्टर महदै पहुंच रहे हैं चुरज जिलक लेक्टर पहुंच रहे हैं अब समसान के पास भी मास्क वित्रित के जा रहे हैं, पुलिस अभी ख्रक सब पहुंचे हैं फ़र सिदे समसान और जिला क्लेक्टर मोदे भी समसान में लोगों पर विशेस नगिदाने रख रहे हैं, जो बिना मास्क या रहे हैं, उनको मास्क लगाने के लिए किया जा रहा हैं, जगे जगे मास्क के अंदर भी रखे गए हैं, क्योंकि कोविट-19 के प्रकोप में यह सब हो रहा है, इसे में सावदानी बहुत आवशिक हैं, सुजान गट के बोजलाइबास इस्तित समसान घाटडे में मास्टर भॉलाजी में एकवाल की अंतीम यात्रा पहुंच रही है, मंत्री जी की जो अंतीम यात्रा उनकी निवासतां से रहान होई थी, उसके बाद में वेंग्टेश्वर मंदिर कोठारी रोड, गांदी से धाजारों के संक्या में लोग उमर पढ़े हैं, उनको अंतीम विदाई देने के लिए समसान खाट में प्रवेस्ट कर चुके अंतीम यात्रा समसान का द्रशे है समसान का वो सल जहां पर मास्ट बहुला जी में वाल का अंतीम संसकार किया जाएगा यहां पर भी गार्दो पोनर प्रस्तुत किया जाएगा, गार्दो बनर के लिए आप देख रहे हैं, पुलिस की टुकड़ी यहां पर मौजूद है और मास्ट बहुला जी में वाल का जो पार्टिवदे है वो यहां पर समसान पहुँच चुकी है, इधर आप देख रहे हैं, पुलिस की टुकड़ी मौजूद है और इस सिस्थान पर जहां हम खड़े हैं, वहीं पर मास्ट बहुला जी में वाल का अंतिम स्थार का फिलाप देख रहे हैं, यह देखिए, यह मास्ट बहुला जी में वाल का जो पार्टिवदे है, यहां समसान पहुँच चुका है यह अंतिम दर्शन के लिए समसान में भी रखा जा रहा है गाड ओफ अनर, समसान में भी यह मास्ट जी के अंतिम दर्शन है और अभी भी आप देख रहे हैं, नेता कंड, मंडेलिया जी आप देख रहे हैं, आपर सदान जी रपित कर रहे हैं पाजी मकबूल मंडेलिया जी, और अन्य नेता कंड, चुरू के पूरविदाएक ये अंतिम दर्सन है सुधान गड़ के ला लें देता राजस्तान के सामाजिक ने आई दिखा था मंत्री के एकबाल जी के भाई बागिर जी अपने भाई को आखरी विदाई दे रहे हैं अंतिम दर्सनों के लिए समसान ये सब को रखा गया है प्रसास्ते का दिकारी करने अब सरदान जी लेपित करेंगे जिला कलेक्टर और एसपी पहुंच रहे हैं चुरू जिला कलेक्टर गावनडे जी पहुंच चुके हैं यह पर और एसपी पारिश दैसमुक्वे पुष्प चक्र भेंट करके मंतर जी को सरधान जी पित करेंगे यह देखे है पुलिस के द्वरा यह सरधान जी होगी जी लग लग साथ रहेंगे पुलिस के तमाम अला दिखारी आई जी साब भी पहुंचे हैं देखे आपके आपर अजी साब यहां पर पुष्प चकर भेंट करके सलामी दे रहे हैं राजस्तान के सामाजी के नहीं में दिखाए था मंतरी वह अग्रिविदाई जिलाक लेक्रम हो देखे पुष्प चकर भेंट करके सरधान जी पित करेंगे और एस पी परिस देश मुख पुष्प चकर भेंट करेंगे यह देखे इस से लूट किया जा रहा है और नेता प्रतिप्रक्ष राजन्दा सिंग्रा ठोड उश्प चकर भेंट करेंगे केंद्रिय मंत्री ने और यह सांसत के द्वारा पुष्प चकर भेंट करेंगे सम्शान का यह द्रश्य है अभी ने इस मेर सी पुष्प चकर भेंट करेंगे रतन गट विदाएक पूर्वख निज्राज्य मंत्री पूर्विदाएक सुजान गट के मारा मेगवाल पूर्वख जिला जक्स बीजेपी चावला जी मुद्रि प्रकास होनी विष्णुदत त्रिवेदी सभी सर्धान जी इप्टित कर रहे हैं बस संत सर्मा ने पुष्पांजर अरपित की हैं और संतोस मेगवाल आप देख रहे हैं नमांकों से पुष्प अरपित कर रही हैं बोजलाई बास्तित शम्शान का दृश्य आपको दिखा रहे हैं पार्शत कोन मेश्वरी जीले के तमाम आला निता देख रहे हैं आपर और अरजुन मेगवाल परिजनों को समेदना दे रहे हैं बोजलाजी मेगवाल के एकलोते पुतर मनोच मोईल के परती समेदना दे रहे हैं और राहूल कस्वा सांसत सुरू सभी मंत्री जी के एकलोते पुतर मनोच मेगवाल को समेदना दे रहे हैं सुजान गड़ विदाएक राजस्तान के सामाजिक नयाएं दिखरता मंत्री माश्ट पहुमला ने मिगवाल के निदिन के बाद उनको अंतिम विदाई दी जा रही है सुजान गड़ के बोजला वास्तित सम्शान का दर्शे है राजस्तान की राजनेती को एक बहुत बड़ी खुशती हुई है देश के प्रसित दली तेता और राजस्तान के सामाजिक नयाएं दिखरता मंत्री माश्ट पहुमला जी मेगवाल का निदिन हुए कोविट काल में एक महत्वण डिपार्टमेंट के प्रभारी होते वे उन्हें जिस तरह से कारी के थे और इसके बाद उनका चले जानाने सी तुरुप से बहुत बड़ी ख्याति है और देश के तमाम दिगज नेता पहुंच रहे हैं अभी भी सबसे बड़ा जो चेरा यहा के लिए और जो राजनितिक दल हैं जिस दल को वह बिलॉंग करते थे कॉंग्रेस पार्टी उसमें मुझे लगता है बहुत बड़ा नाम बहुत बड़ा चेरा चूरु जिले के लिए भी बड़ा नाम जैसे आपने कहा बहुत बड़ी च्छती है और वह सामाजी एक समरस्त साके भी पक्षदर थे इस पस्तवादिता के लिए वह पूरे परदेश में नहीं देश में भी जाने जाते थे जिस पार्टी को वह ब्लॉंग करते तो उस पार्टी में भी जाने जाते थे और न्याय और अन्याय को देखते वे जब जो कोई निन्ने कर लेते थे तो अपन परम्पिता परमेश्व से प्रात्ना करते हैं कि उनकी आत्मा को शांती मिले और परिवार को ये पीड़ा सेहन करने की सक्ति प्राप्त हो राजस्तान में दलित राजनिती का एक बड़ा नक्षत्र आज लुप्त हो गया मास्टर बहुनलाल के निदन से जहां सत्तारूड कांग्रिस दल को अपने शती हुई है वहीं चुरू जिले की राजनिती के अंदर एक ऐसा स्तान रिक्त हो गया जो वही भरा करते थे सकारात्मक राजनिती के वो धनी थे मास्टर बहुनलाल जी मेखवाल का चले जाना निश्चित तोर पर समाजिक और राजनितिक चेत्र में एक अपनी शती रही और हम सब लोग उन्हें हारदिक शर्धानजिली अर्पीत करने आहे हैं असुरुपीर सर्धानजिली अर्पीत लोक्तंतर में लोगों के बीच मैं जो पक्षवर प्रतिपक्ष का जो गहुंता है उसमें भी बड़े वीरों दिये हैं लेकिन इसा नहीं होता है कि बहुत बड़ा व्यक्तित्व था बहुत बड़े नेता थे और निसी तुरुप से जिसे एक बहुत बहुत सही का स्टेट के नहीं डिस्टिक से भी और हमारे पर इंडिया के बहुत बड़े बड़े रहा हैं कि आशला वजाई हमेशा एक लिट्ट को रहती थी और अज एक लॉस जो है बगवान से प्रात्ना करते हैं फैमिली को सपोर्ड दये और हिम्मत देता कि वह समय से निकल सागी बहुत ते गैरा सदमा परिवार को लगा पर यह पंद्रा दिन पहले ही हम इसी समसान में बनार्शी देवी जी के अंतियम संसकार में आयते कवरेज करने के लिए और आज यह नहीं सोचाता कि मंत्री जी यू इस ते दिल दी चले जाएंगे एक और गार्दो पॉनर प्रेसी किया जा रहा है वहीं सभी आप देख रहे हैं खड़े होकर एक महान नेता को के सम्मान में खड़े हैं और सरदास को मनर्पित कर रहे हैं निवरत्मान परदान विदासर संतोस मेगवाल भी हैं यहाँ पर मौजूद मास्टर भावरलाल जी मेगवाल नेकेवल चुरू जिले के नेता थे बलकि पूरे राजस्तान के बहुत बड़े कदावर नेता थे दलित नेता थे दलितों के लिए उनके रिधे में जो एक उन्नती का भाव था दलितों के लिए वो जो करना चाते थे जीवन में उन्होंने बेवा की से किया पक्स और विपक्स की बात नहीं करते थे वो चुनाव जीतने के लिए काम नहीं करते थे वो गरीब को गणेस मान करके सेवा करते थे काम करते थे और हमेशा नए लोगों को प्रोटसाहित करने का काम भी करते थे राजस्तान में कॉंग्रेस पार्टी को ऐपुरनी एक्षती तो हुई हुई है बलकि पूरे देश को पूरे राजस्तान को ऐपुरनी एक्षती हुई है मेरे उनसे बहुत व्यक्तिकत संबन्द थे और मुझे बहुत प्यार करते थे मास्टर बहमरलाल जी मेगवाल को जब बिमार हुए थे अबी से ऐसा लग रहा था कि मास्टर बहमरलाल मेगवाल साब जल्दी से जल्दी ठीक होकर के आएं सब लोग दुआ भी कर रहे थे लेकिन दुर्भागे से मास्टर बहमरलाल मेगवाल साब ठीक होकर के नहीं आए पिछले दिनों आप सब को मालूम है उनकी पुत्री बनार्शी देवी मेगवाल का जिस तरह से ऐसामईक निधन हुआ आज वो चले गए ये पूरे परिवार को भगवान से प्रार्थना करते हैं कि परिवार को ऐसी शक्ति दे जिससे वो मास्टर भमलाल मेगवाल जी की और उनकी पुत्री के नई होने पर भी सं भी खरी कहने वाले थे इसके कान कई बार वो वीबादों में बैया जाते थे आकरी चुनाव लड़ा था उस समय वो चुनाव काफी सर्चित रहा था क्योंकि विदासर की जो परदान है संतोस मेगवाल जी ने उन्होंने उनके खिलाफ चुनाव लड़ा था और अभी मैंन उनसे लेना चाहूंगा क्योंकि आपके गुरू रहें माश्टर बहुला जी मेखवाल माश्टर बहुला जी एक ऐसी सक्षित थे जिन्होंने मुझे मुझे राजनितिक मंच दिया लेकिन आज हम सब के लिए बड़ी दुख की बात है कि हमने कैसे नेता को खो दिये जो एक पुत्री बनाशी जी का अचानक चले जाना सुजानकड़ की राजिंति के लिए और उनके परिवार के लिए एक बहुत बड़ी छिती है इस वन्हें करें ऐसा किसी के साथ हो लेकिन समय परिवारतने सील है समय पताने कब क्या हो जाता है मैं अपने सब्ब बयान ने कर सकती और आप विए हैं सब की इस्थिती यही है इसलिए जितने लोग यहां अँखों से आंसु बहे रहे हैं चालीस वरस तक प्रह गया सुधानिड़की राजदियते बिल्कुल सुनग्रेस के लिए कहा जा सकता है क्योंकि उनकी जो विरासत वो जिस्त में देख रहे थे लोग बनार्शी दी मैगवाल अठारा दिन पहले उनका देहान दो था इसी समसान में हम सब यहां पर आये थे लेकिन कहा जा रहा है कि धिरे धिरे उनके इस वास्ते में सुधार इसी खबरें आ रही थी लेकिन जैसे उनकी बेटे का देहान था ये खबरे पहुंचें के बाद वो जिन्दकी के जो जंग लड़े थे उस जंग को वो हार गए और कल उनका मेदान ता होस्पिटल गुडगाओं में देहान तो गया और आप देख रहे हैं बड़े-बड़े नेता यहां पर उनको सरदांजली एर्पित करने के लिए पहुंचे हैं बहुत बड़ा नाम था उनकी आवाज उनके बोलने की शेली उनका अंदाज यह सब रह गया है मास्टर भावलाजी मेगवाल हमारे बीच नहीं रहे हैं वो चले गए हैं लेकिन जो कुछ उन्हों ने सुदानगट के लिए किया है जो कुछ वो बोले जो जिस तरह से वो ल सब्सकार के लिए सब को लाए जा रहा है समसान में साइद आस तक इतनी भीड कभी नहीं होगी बजलाइबास के समसान में अंतिम दर्शा है बजान कड़ के लाड लेता है कर दो कि गपले आसान में यार जो घालाइबासे तक तक बालाइबासे नहीं होते प्राइबासे के वो जारे जारे में बहलाइबासे कि आड़ाइबे स्कार मुखागनі देंगे माश्डा महलाल मेकवाल के इकलते पुत्र मनोज मेकवाल माश्डी जी के पुत्र मनोज मेकवाल मुखागनी देंगे इंडवन के हाथ में आप देख रहे है det, 音श quyषेते, मनोज चंदनर पित हैं अपने पिता जी को मनते जी के पोत्र प्यूस मनोजी के पुत्र पोत्र के द्वारा अब मुखागने दी जाएगी जेलक्लक्टर एस पी अभी भी मोजूद हैं अपर अब मोणला जी के छोटे भाई वागीत मेखवाल सभी ढांटस बता रहे हैं अगरी विदाई हो रहे ही है अड़ो पॉनर परिस्त किया जा रहा है सामाजी एक ज्यान दिखाता है मंते माश्ट पॉनला ने मेखवाल को अधियार जुका दिए गए अधियार जुका अधियार विर भाई आप जोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग कड़ाइप अवक वाइप लादता है तराओप जहाँ वायिघ कर! जिर बार! कि दोड़ाँ जो गई बार एमाना ज़िए भाइप वाइप तालता है! लगए पार्वावप! लगाँ पार्वाप दोड़ाप लागप! फायर के साथ आखिन विदाए दी गई है कर दो कार्ट बन भर कोड़ गार साथ कार्ट दाथ कार्ट बने पल कार्ट पर दाथ कर दो वाई ने। जड़ेदोना जाल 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 पापाजी, पापाजी, पापाजी शुदान गट के विधाएक महान निता, राजस्तान के समाजिक नाए, अधिकारता मंति मास्टर्म हमुलाज मेङकमाल की, देह पंचसा्त्तव में मिलिन हो रही है, हमने एक महान नेता को दिया राजस्तान के राजनेते में एक बड़ी ख्षती हुई है और यह आप देख रहे हैं उनकी चिता जल रही है बहुत बड़ा नाम था और निशी तुर्फ से बार बार में कहूंगा कि यह पूरी ख्षती है जो एक भासा होती है पूरी ख्षती की वो यहाँ पर कई जा सकती है आज सही माइने में यह पूरी ख्षती है क्योंकि कॉंग्रेस में एक बहुत बड़ा नाम बाट बहुनलाल मेगवाली था उनके जाने के बाद में एक रिक्तता एक सुन्यता नजर आ रही है अब देखते हैं कि यह रिक्तता कोन पूर्ण करता है लेकिन बहुनलाल में एक बाद चला गया अब उनके केवल जो वीडियोस हैं उनके भासन हैं उनके चित्र हो रहे गए उनकी जो दे हैं ओपन स्थित्व में यहाँ पर बिलीन हो रही है हजारों लोगों ने उनको अंतिम इदाई दी और बोजलाई बास के इस समसान में उनकी यह अंतिम संस्कार की आखरी जो कड़ी थी वो यहाँ पूर्ण हुई है सुनील स्वामी के साथ आप सब का देने बात नमस्कार स्वार्गे हमारे विदाईक मास्टर महलाजी में एकवाल के इकलोते पुत्र मनोस्मोईल हैं हम साथ में खेले हैं और आज मेरे से सब्द नहीं निकल दे हैं क्योंकि मैंने कभी इनसे टीवी पर कभी बाचित नहीं गिये और उसको यह नहीं सुचा था कि ऐसे उसर पर बाचित करने का उसर मिलेगा आपके यादनी पिता जी को आज लोगों ने सरदाने देपित की हजारों के संक्यामल हो गए पूरा मंत्री मंडल रास्तान सरकार का यहां पर पहुंचा भारती जनता पार्टी के बड़े नेता पहुंचे केंद्र मंत्री अंजुन महवाल जी भी पहुंचे मैं दो सब्द लेना चाहूंगा मनुजी से किन सब्दों में सब का भार वेक्त करेंगे जिस तरह से आज पिता जी की अनतिम विदाई में सामिल होने के लिए पूरे रास्तान सरकार के मंत्री जिन पहुंचे हैं केंद्री मंत्री भी पहुंचे हैं एक समाजी कार्य करता सर पंज गन पहुंचे हैं जितने भी महानुबाव आज आये हैं मैं सब को धन्यवाद देना चाहूंगा कि इस दुख की घड़ी में मुझे और मेरी परिवार को जो संबल परदान किया है और जो ढानलस मनाया है मैं सब को धन्यवाद देता हूँ मास्टर बवरलाल जी के निधन की खबर बहुत दुखद है आपने सार्वजनिक जीवन में अपनी जनप्रतिनी दी के रूप में उतकरष्ट सेवाएं दी है जिनको सदेव याद किया जाएगा एक निर्भीक बेबाक नेता के रूप में आपकी छवी को सभी जानते थे सुजानगड परिवार के लिए ये अपूर्तनी एक्षटी है जिसको भरपाना बहुत ही मुस्किल है मैं अपने व्यक्तिगत क्षटी भी मानता हूँ क्योंकि मास्ट जी से मेरे पारिवारिक रिष्टे थे एक कॉंग्रेस परिवार के एक कर्मठ निश्टावान जुझारू एक नेता हमारे बीच अब नहीं रहे मास्ट जी सुजानगड छेत्र के सभी लोगों से पारिवारिक संबंध रखते थे भगवान उनकी दिवंगत आत्मा को श्री चर्णों में स्थान दे उनके परिवार को इस दुख्य गड़ी में शक्ति प्रदान करे ओम शान्ति जब फिर भवार को शान्ति